अगर आप भी वर्ल्ड कप के फाइनल में भारतीय टीम की हार से निराश बैठे हैं तो खुश हो जाइए, क्योंकि यह फाइनल मुकाबले फिर दोबारा शुरू होने जा रहा है। जी हाँ, मैच के दौरान ऑस्ट्रेलिया की बेईमानी की जो सबूत पूरी दुनिया के सामने आए हैं, उसके बाद BCCI और आईसीसी से मिलकर बीडीएढा फैसला किया है और मैच दोबारा शुरू करवाने को लेकर जो बड़ा ऐलान किया है उससे तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा आउट थे या not out? Comment करके जरूर बताएं। दोस्तों, जैसे कि भारतीय क्रिकेट टीम को वर्ल्ड कप फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हार का सामना करना पड़ेगा। टीम इंडिया लगातार 10 मैच जीतकर फाइनल में पहुंची थी, लेकिन कंगारू टीम ने मेजबानों को 6 विकेट से हराकर छठी बार ट्रॉफी पर कब्जा किया। प्यार के बाद भारतीय खिलाड़ी बेहद हताश नजर आए। रोहित शर्मा आंखों में आंसू लिए ग्राउंड से बाहर निकले, वहीं मोहम्मद सिराज अपनी भावनाओं पर काबू नहीं रख सके। विराट कोहली आंसू को छिपाने के लिए कैफ का सहारा लेते हुए नजर आए। इन सबके बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की है। पीएम मोदी रविवार को मैच के बाद भारतीय ड्रेसिंग रूम में पहुंचे और कैप्टन रोहित शर्मा और विराट कोहली की पीठ थपथपाई। साथ ही खिलाड़ियों से मिलकर भारतीय टीम के साथ मैच में हुई बेईमानी के मुद्दे पर भी चर्चा की है। दोस्तों, जैसे कि हम सभी जानते हैं, ऑस्ट्रेलिया ने मैच के दौरान बेढ़ी बेईमानी कर रही है। उन्होंने गंदी चाल चलकर वर्ल्ड कप की ट्रॉफी हासिल करी है। पहले तो उन्होंने भारतीय टीम के कप्तान रोहित को धोखे से आउट किया। रोहित उस समय बेहद ही खतरनाक बल्लेबाजी कर रहे थे। ऐसे में अगर उस समय ऑस्ट्रेलिया ने रोहित के साथ बीमारी नहीं की होती तो फिर भारतीय टीम 240 नहीं बल्कि 340 रन से भी ज्यादा बना लेती। जी हां, रोहित ने ग्लेन मैक्सवेल की गेंद पर जब लंबा छक्का लगाया तब गेंद ऊपर चली गई और उसे पकड़ डरने के लिए ने लंबी दौड़ लगाई और गिरते बढ़ती हुई गेंद पर पहुंच गए और कैच को पकड़ डेच कर आउट का इशारा कर दिया, जिसके बाद अंपायर ने भी बिना रिप्लाई देखे आउट दे दिया। लेकिन दोस्तों, जब बाद में रिप्ले देखा गया तो प्लेयर के हाथों में गेंद तो थी, लेकिन वो हल्का सा जमीन में टच कर रहा था, जिसका मतलब साफ था कि रोहित not out हैं। लेकिन पहले तो ने धोखे से आउट का इशारा कर दिया। वहीं एम्पायर भी ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर बेईमानी करते हुए नहीं देखा और आउट दे दिया। तो दोस्तों, जब यह बात पूरी दुनिया को पता चली तो ऑस्ट्रेलिया की बेईमानी के चर्चे फिर से शुरू हो गए। वहीं भारतीय फैंस ने तो सोशल मीडिया पर जमकर बवाल कर दिया और आईसीसी से लेकर BCCI तक से गुहार लगाई कि इस मेल को दोबारा करवाया जाए। वहीं दोस्तों, जब पूरी दुनिया में फैले भारतीय फैंस ने इसका जमकर विरोध किया तो फिर आईसीसी को भी इस पर एक्शन लेना पड़ेगा और आईसीसी ने इस बार जांच बैठा दी है, जिसका नतीजा कल शाम को जारी हुआ, जहां पर कहा गया कि वाकई में इस मुकाबले में भारत के साथ नाइंसाफी हुई है। हालांकि जांच में यह भी कहा गया कि यह गलती खिलाड़ियों से नहीं बल्कि अंपायर से हुआ है, क्योंकि मैदानी अंपायर ने बिना सोचे समझे ही रोहित को आउट दे दिया।
जबकि नियम के अनुसार थर्ड अंपायर से फैसले को जांच करवाना था, लेकिन अंपायर नहीं ऐसा नहीं किया। इसीलिए दोस्तों आईसीसी ने उसका कड़ीढ़ा एक्शन लिया है और उसे टेन साल तक अंपायरिंग करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। वही तो अब सुनने में यह भी आ रहा है कि आज किसी इस मुकाबले को फिर से करवाने पर विचार कर रहा है, क्योंकि भारत की पावरफुल संस्था BCCI लगातार आईसीसी पर दबाव बना रहा है। ऐसे में अब ऑस्ट्रेलिया टीम को भी नोटिस भेज दिया गया है, जिसके बाद खबर आ रही है कि अब दबाव में और भी दोबारा मैच खेलने को राजी हो गया है। हालांकि उसने शर्त रख दी है कि अब यह फाइनल मैच भारत में नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया में ही होगा। अब दोस्तों इस बात पर कितनी सच्चाई है यह तो कुछ घंटों में ही पता चल जाएगा, जब आज किसी इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट करेगी। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि रोहित के अलावा ऑस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी के दौरान कंगारू ने अंपायर के साथ मिलकर बेईमानी करी। जी हां, जब केदारी बना रहे थे और भारत को मैच से बाहर लेकर जा रहे थे, तब इस जोड़ी को तोड़ते हुए शामिल ने लैब को एलबीडब्ल्यू आउट कर दिया था, लेकिन बेईमान एम्पायर ने लैबुशान को आउट नहीं दिया। ऐसे में जब टीम इंडिया ने रिव्यू मांगा तो वहीं थर्ड अंपायर ने भी बेईमानी करते हुए टीवी पर अंपायर कॉल दिखा दिया, जबकि गेंद पूरा पूरा स्टंप पर लग रहा था। उस वक्त अगर हमको आउट दे देता तो फिर बुरा मैच पलट जाता। वहीं अब इन्हीं सब बेईमानी को लेकर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खिलाड़ियों के रूप में जाकर चर्चा की है, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया टीम को नोटिस दिया गया है और दोस्तों अब जल्द ही फाइनल मैच को दोबारा करवाने के लिए नया तरीका भी ऐलान हो सकता है। ऐसे में अब देखना है ऐसी कब नया तारीख जारी करता है। वही दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी ने मैच के बाद रोहित, विराट और टीम के अन्य खिलाड़ियों सहित हेड कोच राहुल द्रविड़ को सांत्वना दी। पीएम मोदी जब टीम इंडिया के ड्रेसिंग रूम में पहुंचे उस समय सभी खिलाड़ियों के चेहरे लटके हुए थे। हालांकि उन्होंने माहौल को थोड़ा हल्का करने की कोशिश की। पीएम ने एक विराट और रोहित की पीठ थपथपाते हुए कहा, आप लोग टेन मैच जीत कर आए हैं, यह तो होता रहता है। मुस्कुराइए भाई, देश आप सभी को देख रहा है। मैंने सोचा मैं आप सभी से मिल लूं। हालांकि दोस्तों मोदी जी के बेईमानी का मुद्दा उठाने पर खिलाड़ियों के चेहरे में भी खुशी की लहर दौड़ आई है। वहीं दोस्तों टीम इंडिया वर्ल्ड कप हार भले गई है, लेकिन पूरा देश टीम इंडिया के साथ पहले भी खौड़िया था और अब भी खौड़िया है, आगे भी खौड़िया रहेगा। यह बात सही है कि भारतीय टीम ने जिस तरह लगातार टेन मैच जीतकर फाइनल में प्रवेश किया, उसी सभी को खिताब जीतने की पूरी उम्मीद लग रही थी, लेकिन फाइनल मैच भी ऑस्ट्रेलिया की टीम में बेहतर साबित हुई और ट्रॉफी भारत के हाथों से फिसल गई। इस हार का दुख सभी लोगों के मन में तो है, लेकिन कई लोग अपनी आदत से बाज नहीं आ रहे हैं। इसी कार्यवाही में पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी ने भी ऐसा ही बयान दिया है। असल में पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी ने एक बयान देकर भारतीय टीम पर सीधे सीधे एक तंज कसा है। अफरीदी ने एक निजी पाकिस्तानी टीवी चैनल पर बात करते हुए कहा कि जब अब लगातार मुकाबले जीते जा रहे होते हैं तो ओवर कॉन्फिडेंस भी ज्यादा हो जाता है और यही ओवर कॉन्फिडेंस आपको मरवा देता है।
शाहिद अफरीदी का यह बयान जमकर वायरल हो रहा है। कई लोग उनके इस बयान की आलोचना भी कर रहे हैं। दोस्तों, ये पाकिस्तानी कभी खुद को मैच जीत नहीं पाते और जब भारत अच्छा करता है तो इसको मिर्ची लग जाती है। हार्दिक पांड्या की जीवनी, उम्र, पत्नी, रिकॉर्ड नेटवर्क फैमिली और करियर से जुड़ी कुछ दिलचस्प बातें। जब दोस्तों, हार्दिक पांड्या एक भारतीय क्रिकेटर्स हैं जो टीम इंडिया में डॉलर वन के तौर पर खेलते हैं। वह बाएं हाथ से बल्लेबाजी करने के साथ साथ बाएं हाथ से तेज मध्यम गेंदबाजी भी करते हैं। हार्दिक पांड्या अपनी आक्रामक बल्लेबाजी और असाधारण फील्डिंग के लिए लोकप्रिय है। घरेलू क्रिकेट में हार्दिक पांड्या बड़ौदा टीम के लिए खेलते हैं, जबकि इंडियन प्रीमियर लीग में गुजरात टाइटंस की कप्तानी संभालते हैं।